पक्षान चाँ राजा मंनुन न्युवण हुने चाँ मान मोरा लाच कामिडाला अशी शंकाने काँ चाम मनात आले असेल राष्टीय पक्षी मंनुन भार सरकार ने मोर या पक्षाला मानत दिली या चाह मागे थोड़ा सा इती है हमारे मुलक में हजारों परिंदे हैं तो बहुत से लोग ये सोचेंगे कि मोर को परिंदों का बादशा मुंतकिफ होने का एजास क्यूं मिला। मोर को हंदुस्तानी हुकूमत की जानिब से कव्मी परिंदे की तौर पर तस्लीम किये जाने की एक तविल तारीख है। चंद साल पहले जापान के शहर टोकियो में दुनिया भर से नुमाइन्दे परिंदो पर गाउर करने के लिए जमा हुए मंदोबयन के इजलास में मुंतफ़का तोर पर फैसला किया गया कि हर मुल्क अपने मुल्क से एक मकसुस परिंदे का इंतकाप करे और इसे कौमी परिंदे यानि परिंदों का बादिशे के तोर पर इज़त दे या सुचने चा उद्देश असा होता कि वन्ने पश्व पक्ष ही अपनी राष्ट्य संपत्या है तीचे रक्षण काले आम जनते चे लक्षठे वेधावे या सुचने प्रमाणे सरकार ने वन्ने पशुन चे रक्षण करने साथी निमलेल्या समीती ने या प्रश्णा चा संगोपांग विचार के लाए प्रत्यक राज्या चे अभिप् आणि अश्या रिती ने अनेक पक्षण ची नावे राजे पदा साथी सरकार कड़े पाठनेत आली त्यात गरुड हंस महसारंग आदी पक्षण ची नावे होती अनेक पक्षण ची नावात उन एक नाव निवलने साथी अनेक कसोटया लावनेत आले त्या सर्व कसोटयात म इस तज्विस का मकसद आवाम की तवज्जे इसकी हाकिकत की तरफ मबजूल कराना था के जंगली हायात हमारा कावमी असासा है और इसका तहफूज है हर रियासत से राय तल्ब की गई और इस तरह कई परिंदों के नाम हकुमत को रायल्टी के लिए भेजे गए इस पर अखबार से उकाब हंस महासारंग और दिगर परिंदों के नाम भी थे बहुत से परिंदों के नाम में से एक नाम मुंतकिफ करने के लिए कई परिंदे लगाए गए थे मोर ने तमाम इम्तिहानात पास कर लिए और कौमी परिंदा मुंतकिफ हो गया या कसोटेल आवतान ना एतिहासिक प्रणाली कावयाची पारश्व भुमी लोखांची आवण इत्तेदी बाहे कारणा बरोबरच रंग, सरिशोस्टो, कलात्मक्ता, कंट्स्वर, आदी पक्षी वेशिश्टें चाही विचार करनेत आला आनित्यात राश्टिय पक्षी हा माना चक किताब दिन्यास मौर हाच पक्षी योग गया है असे थारानत अले बैरूनी अवामिल जैसे कि तारीखी निजाम, शायराना पसमंजर, लोगों की दिल्चस्पी वगयरा के इलावा परिंदों की खुसुसियात जैसे रंग, जिस्म, फनकारी, आवास की नालियों को भी मद्दे नजर रखा गया और फैसला लिया गया कि मौर कौमी परिंदे के लिए मौजब तरिन परिंदा है